Hi, this is Tushar and now everyone, आज का जो वर्ड है वो जेन्युइनली सिंपल है, तो एट लास्ट आपको मुझे बताना है कि ये वर्ड आपको पहले से पता था या नहीं पता था। Now the word of the day is opt, O P T. Opt का मतलब क्या होता है? जब भी कोई चीज़ आप चुनते हो ना, आप उसे Opt करते हो, चाहे वो कुछ भी हो सकता है। कोई खाने की dish, you, you opted for that, आप उस चीज़ के लिए गए हो, या वो कोई काम हो सकता है कि मैंने ये काम चुना है तो भी आपने उसको Opt करा है। ये जो मेन वर्ड है ये एक फ्रेंच का वर्ड है जो ऑप्टर करके, O P T E R, ठीक है, उसका मतलब होता है टू चूज, और सिमिलरली इसको इंग्लिश में ले लेगा, बट इसके अगर रूट्स की बात करें वर्ड बना कहाँ से, तो again it is from Latin, जहाँ पे ऑप्टेर करके एक वर्ड होता था जिसका मतलब होता है डिज़ायर करना। अब जो डिज़ायर रहता है उसके लिए हम जाते हैं, उसको ही तो हम चूज़ करते हैं, वो समवेयर रिलेटेड विद ऑप्शन। तो ये इसकी ओवरऑल कहानी है। अगर हम नॉर्मल सी अगर बात करें, सो मैं अगर बात करूँगा अपने बारे में, I always opt for veg Manchurian. Means अगर मुझे वेज मंचूरियन दिखते हैं तो मैं सबसे पहले उसी के लिए Opt करता हूँ, मतलब मैं वही चुनता हूँ। अगर हम किसी के एक्शन में अगर टर्म में बात करेंगे, मैं बोलूँगा they opted to stay over there for guarding us, उन लोगों ने वहाँ रुकना चुना, ठीक है, वहाँ पे ये चीज़ उन्होंने चूज़ करी हमारी सुरक्षा करने के लिए। लाइक हम आर्मीज वालों की बात कर सकते हैं, कई बार डेंजर जगह में दूसरों को निकाल देते हैं, वही लोग वहाँ पे रुकते हैं। कोई एक इंसान है जो जॉब और बिजनेस के लिए कर रहा है, तो मैं बोल सकता हूँ she opted for a job, उसने बिजनेस के कंपैरिजन में उसने जॉब को ज़्यादा बेटर समझा तो वो जॉब की तरफ गई, she opted for a job. So जो भी चीज़ आप चुन रहे हो उसके लिए आप Opt कर रहे हो। अगर वो कोई नाम है नॉर्मली कि अगर वो खाने की चीज़ हो गई या कोई जॉब हो गई या कोई भी ऑब्जेक्ट हो गया तो आप Opt फॉर, और अगर एक्शन है तो Opt के बाद हमेशा टू हम नॉर्मली यूज़ करते हैं। She is opting to give one more year to that subject, उस एक सब्जेक्ट को एक साल और ज़्यादा दे रही है, एक बार और वो पढ़ने के लिए ट्राई कर रहे हैं। तो जो भी चीज़ आप चूज़ करते हो वो आप Opt करते हो। आई होप आपको ये क्लियर होगा, and please do let me know पता था या नहीं पता था। Thank you very much, love and respect.